तो दोस्तों, मैं Ankit आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel study mantra with ankit में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत की शास्त्रीय भाषाओं के बारे में। यह टॉपिक परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इस टॉपिक से गारंटी एक दो क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक निवेदन है कि यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें तथा कमेंट ज़रूर करें और ऐसी ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। भारत में 2014 तक कुल छः भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था। सबसे पहले 2004 में तमिल भाषा को राष्ट्र शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था। सबसे अंत में उड़िया भाषा दो, दो, जिसको 2014 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था। ओके, अब ये छह भाषाएं कौन-कौन सी हैं, इन्हें निम्न से जान लेते हैं। देखिए, पहली तमिल भाषा है जिसे 2004 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था। दूसरे संस्कृत को जो 2005 में दर्जा दिया गया। कन्नड़ भाषा जिसको 2008 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। फिर तेलुगु है, फिर मलयालम है जिसे 2013 में, उड़िया है 2014 में इसे शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। सबसे अंतिम उड़िया भाषा ही है जिसे शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है। आज का प्रश्न देखिए, आज का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा मंत्रालय शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्रदान करता है? पहला ऑप्शन है ऑप्शन ए भारतीय पुरातत्व विभाग, ऑप्शन बी भारतीय कला अकादमी, ऑप्शन सी संस्कृति मंत्रालय, ऑप्शन डी केंद्रीय भाषा मंत्रालय। इस प्रश्न का उत्तर आप सभी कमेंट बॉक्स में पिन करेंगे, हम आपके उत्तर का इंतजार करेंगे। ओके, वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का आभार। यदि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
और नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें ताकि जब भी हम अपने चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे तो यह आपके पास आसानी से पहुंच सके और आप अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकें। तो मिलते हैं अगले किसी टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।